टीवी एक्टर शोईब इब्राहिम और दिपिका ककर हाली में पैरंस बने हैं 21 जून को दिपिका ककर ने बेटी को जर्म दिया था पता दें दिपिका की प्रिमेचुर डिलिवरी हुई थी जिसकी जानकारी उन्होंने अपने इंस्ट्राग्राम पोस्ट के जरिये दी थी पाती जिस दिन बेटा हुआ उस दिन उनका experience कैसा रहा ये भी उन्होंने अपने fans के साथ शेर किया है चलिए आपको बताते हैं कि उनका experience कैसा रहा और दिपिका की health अप कैसी है पता दे शोईब और दिपिका ने वीडियो शेर करते हुए कहा छोटु जल्दी हमारे पास आ लगता है आपको बेटा होगा या बेटी इस पर दिपिका ने कहा था गट फीलिंग है बेटा होगा पाच मिनट बाद डॉक्टर बोलती है मुबारक हो बेटा हुआ है ये सुनने के बाद दिपिका operation थेटर से चिलाने लगी देखा मैंने कहा था बेटा ही होगा इसके अभी तक अपने बेटे का चहरा रिवील नहीं किया है उनकी बेटे को अभी एस्पताल में इंक्यूबेटर में रखा गया है डॉक्टर्स उसकी देख भाल कर रहे हैं शोईब और उनका परिवार इस वक्ट दुआ कर रहा है कि वो जल्दी रिकवर हो जाए और घर आ सके बता दे कि शोईब इन दिनों शोई अजुनी में नजर आ रहे हैं मैं शोईब ने खुलासा किया कि शोई के मेकर से उन्होंने कहा था कि मैं शोई छोड़ दूँगा मुझे ऐसा लगता है कि पूरी प्रेग्नेंसी में दिपिका के साथ जादान नहीं रह पाया लेकिन अपने शोई के प्रेडियूसर्स को थैंक्स कहना चाहूंगा उन्होंने मुझसे बात की और समझाए कि कोई तो रास्ता होगा हम नहीं चाहते कि आप शोई छोड़े उन्होंने बहुत एड़जेस्ट किया है मैं शोईब दिपिका और बच्चे के साथ पूरा टाइम स्प आगे, बाई की मोगल मुड़े बात मुझस साथा तो जाज कि आपके और शोवीशारम चाहे का स्वार माम कम एका घृद कि तुलरा राइगा है कि ए वोटेगे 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 कोई भरती जड़ाना हका खाज है जाप जाते आपे जामने